हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ jowar यानी सोरगम, इसकी बेनिफिट्स, न्यूट्रिशन वैल्यू और इसकी रेसिपी आज आपको दिखाऊंगी बना के। तो jowar को ये होते हैं मिलेट्स। आजकल millet बहुत ज़्यादा प्रचलित हो रहे हैं क्योंकि इनके जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है ना बहुत ज़्यादा है। तो इसका डोसा, चीला, रोटी भी बना सकते हैं। तो आज मैं जो रेसिपी दिखा रही हूँ वो है डोसे की रेसिपी। और इसके लिए सबसे पहले तो मैंने एक छोटा ग्लास jowar भर के ले लिया। आप कोई भी कप या ग्लास आप सेट कर सकते हैं। तो इसको मैं डाल दूँगी पतीले में और इसको हम भिगा कर रखेंगे। ओवरनाइट भिगा सकते हैं आप, सुबह भिगाएंगे तो शाम को पीस सकते हैं। तो सेम ग्लास में मैंने उड़द दाल आधा ग्लास ले लिया और उसी में मैंने आधा ग्लास चावल डाल लिया। चावल हम जो रोज़ का जो चावल खाते हैं ना, भात खाते हैं दोपहर को लंच में, वही चावल आप ले लीजिए, कोई अलग से आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके हेल्थ बेनिफिट्स जानकर ना आप हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले तो ये ग्लूटेन फ्री है। बहुतों को ग्लूटेन एलर्जी होता है तो इसमें बिल्कुल भी ग्लूटेन नहीं है। इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर मिलता है, तो इसीलिए हाई ब्लड प्रेशर के लिए बहुत अच्छा है। कार्डियक डिजीज़, डायबिटीज़ और डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स के लिए भी ये बहुत अच्छा है। ये हमारे ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करके रखता है, तो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए अच्छा है। इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, आयरन बहुत ज़्यादा है इसमें। हमारे बोन हेल्थ के लिए अच्छा है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मैग्नीशियम और कैल्शियम है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन, मिनरल और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं और ये हमारे वेट लॉस के लिए अच्छा है, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छा है, हार्ट हेल्थ के लिए भी ये बहुत अच्छा है। साथ ही साथ ये हमारे बॉडी को पूरा दिन एनर्जी प्रोवाइड करता है और ये हमारे जो ब्लड सर्कुलेशन को भी रेगुलेट करके रखता है। देखिए मैंने इसको धोने के बाद इसका पानी भी नहीं फेंका। मैं कभी भी चावल दाल को धोती हूँ, कोई भी सीरियल्स को धोती हूँ तो कभी उसका पानी नहीं फेंकती, उनको प्लांट्स में डाल देती हूँ क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन्स होता है और प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा है। तो मैंने अब अच्छे से धोने के बाद इसमें थोड़ा सा एक चम्मच मेथी डाल दिया। मेथी डालने के बाद इसमें अच्छे से पानी डालकर मैं भिगो कर रख दूँगी। अगर आप रात को भिगो रहे हैं तो सारा रात भिगो कर रख दिए, नेक्स्ट डे मॉर्निंग को आप पीस लीजिएगा। मैंने सुबह भिगोया था तो मैं अब शाम को इसको पीस रही हूँ। तो इसको अच्छे से पीस लेना है। उसी पानी में जो साफ़ पानी में हमने भिगोया था ना, वो उसी पानी से आप थोड़ा सा इसको डाल, पानी को यूज़ करके इसको पीस लीजिए। तो ये देखिए ये अच्छे से पिस चुका था। तो इसको अब मैं क्या करूँगी, एक बर्तन में निकाल कर रख लूँगी और पूरा का पूरा एक साथ ही हम पीस लेंगे। तो ठंडियों के मौसम में जो होता है ना, फर्मेंटेशन में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, गर्मियों में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होता है। तो ठंडी में क्या है ना, अभी मैंने जैसे शाम को पीसा है तो नेक्स्ट डे सुबह मॉर्निंग में ये फर्मेंटेशन इसका नहीं हुआ था, तो मैंने इसीलिए रात को बनाया, दूसरे रात को। जैसे आज मैं शाम को पीस रही हूँ तो नेक्स्ट डे रात को फिर मैंने इसका डोसा बनाया। और हाथ से थोड़ा चला दीजिएगा, ये मिश्रण है ना, इसको हाथ से चला दीजिएगा, इससे भी फर्मेंटेशन में हेल्प होता है। अब दूसरे दिन सुबह देखा है तो फर्मेंटेशन हुआ नहीं था, तो फिर मैंने सोचा कि इसको हम रात को डिनर में खाएंगे। तो रात को देखिए बढ़िया से ये फर्मेंटेशन इसका हो चुका था। तो जितना आप बनाएंगे उसको अलग कर लीजिएगा, उसको बिना नमक डाले ही फ्रिज में रख दीजिएगा।
और जो आपको खाना है उसमें ही आप नमक डालिएगा। तो नमक मैंने डाल दिया था हाफ़ टी स्पून, बहुत ज़्यादा नमक मत डालिएगा। इसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम फिर डोसा बनाएंगे इसका। तो डोसा के साथ कोई चटनी तो चाहिए, तो मैंने इसके साथ बनाया था मूंगफली की चटनी। तो मूंगफली हमेशा मैं ड्राई रोस्ट करके रख देती हूँ। ये देखिए मूंगफली मैंने ड्राई रोस्ट करके ही रखा हुआ है, तो चटनी बनाने में आसान होता है। तो थोड़ा सा मुट्ठी भर मैंने मूंगफली ले लिया, उसमें ज़रा सा नमक डाला, एक टुकड़ा अदरक, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर और एक हरी मिर्ची, और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर पीस लिया। कड़ी पत्ता है तो दो चार कड़ी पत्ता भी आप इसमें डाल सकते हैं और इसको दरदरा पीस लेना है और इसमें एक बढ़िया सा हम तड़का लगाएंगे। तो इसका चटनी आप बनाकर देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा यमी होता है। तो जो मिक्सर जार में लगा था ना, उसमें भी थोड़ा सा पानी डालकर इसमें इसका थिकनेस को थोड़ा बैलेंस कर दीजिएगा। तो अब अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद तड़का तैयार करते हैं। तो गैस में मैंने तड़का पैन चढ़ा दिया, उसमें मैंने एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया। आप घी में भी तड़का लगा सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने सूखी मिर्ची दे दी, थोड़ा सा ये इसको टाइम लगता है लाल होने के लिए, अच्छे से भुनने के लिए। उसके बाद मैंने डाल दिया राई। राई डालने के बाद आप अगर आपके पास कड़ी पत्ता है तो ज़रूर से डालिएगा, मेरे पास अभी फ़िलहाल नहीं था। तो इस जब जैसी चटकने लगे ना, तो वैसे ही आप क्या करेगा, कटोरी में डालकर तुरंत ही ढक्कन लगा दीजिएगा। तो इसका जो भी फ्लेवर है ना बाहर नहीं आता है। ये देखिए तुरंत ढक्कन लगा दीजिएगा और उसको रख दीजिएगा। अब चलते हैं हम डोसा बनाने के लिए। तो कोशिश कीजिए कि ये जो ज्वार का डोसा है ना, थोड़ा सा डेलिकेट होता है, तो इसीलिए आप नॉन स्टिक पैन यूज़ कीजिए। नॉन स्टिक में आपका आराम से डोसा उठ के आ जाएगा। सबसे पहले हम बैटर को घुमा लेंगे, मिक्स कर लेंगे। जब भी जितनी बार डोसा आप स्प्रेड करें ना, उतनी बार आप स्प्रेड करने से पहले बैटर को घुमा लीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद एक करची भर कर हम लेंगे और क्लॉक वाइज घुमाएंगे। देखिए एक ही तरफ के एक ही डायरेक्शन में घुमाना है आपको। उसके बाद साइड साइड में थोड़ा सा रिफाइंड डाल दीजिए या बटर या घी डाल दीजिए। अब गैस का फ्लेम को कम करके दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए। फिर जब इसका उठाने का टाइम होगा, गैस का फ्लेम ज़्यादा कीजिए और इसको उठा लीजिए। मैं वापस से आपको फिर से दिखाऊंगी कि कैसे बनाना है। तो ये देखिए, ये तो मेरा एक डोसा बनकर बिल्कुल रेडी था। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है ना, तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए, ताकि आपको मेरे ऐसे अच्छे अच्छे healthy recipes देखने को मिलेंगे आगे भी। तो मैं आपको फिर से बनाकर दिखाती हूँ ताकि आपका कोई डाउट ना रह जाए। तो एक साफ़ कपड़ा मैं हमेशा रखती हूँ, इससे हमको जब पहला बन जाए ना, दूसरा हमको बनाने से पहले तवा को अच्छे से पोंछना है। तवा को पोंछने के बाद वापस से बैटर को घुमाना है, अच्छे से मिक्स करना है और एक कड़ची भर के हम लेंगे और इसमें डालेंगे तवे पर, और तवे पर अच्छे से क्लॉकवाइज ही घुमाएंगे। क्लॉकवाइज घुमाने के बाद इसको जो एक्स्ट्रा है ना साइड में उसको हम निकाल भी सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा रिफाइंड। आप घी बटर कुछ भी डाल सकते हैं। गैस का फ्लेम कम कर दीजिए। अभी देखिए थोड़ा आपको लाल लाल दिखने लग रहा है। गैस का फ्लेम ज़्यादा कीजिए और इसको ये अपने आप ही साइड छोड़ देगा। ये देखिए इसने अपने साइड छोड़ दिए और बस हमारा ये क्रिस्पी ज्वार का डोसा रेडी था। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो subscribe भी ज़रूर कीजिएगा। तो healthy डिनर बिल्कुल रेडी था। Thanks for watching.